हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका मेरे यूट्यूब चैनल पे। आज हम बात करेंगे आपके फ़ायदे के बारे में। जी हाँ, आपका फ़ायदा किस तरह से और क्या-क्या है इस वीडियो में आज अच्छे से समझेंगे। तो सबसे पहले तो आप सभी को मुबारक हो कि आपके मानदेय में बढ़ोतरी हो गई है। अब रिटायरमेंट के बाद एक मुश्त रकम कुछ आपको मिलेगी जो आपकी आर्थिक सहायता में लाभकारी होगी। इसके अलावा आपको और भी बहुत सी सुविधाएं मिली हैं, तो चलिए देख लेते हैं कि वो क्या-क्या चीज़ है। सबसे पहले तो हम देख लेते हैं कि ये संचालनालय महिला एवं बाल विकास विभाग मध्य प्रदेश का पत्र है जो जारी किया गया है 14 जुलाई 2023 को। जी हाँ, 14 जुलाई 2023 को इस पत्र को जारी किया गया है। तो चलिए देख लेते हैं किसे किसके नाम से ये पत्र जारी हुआ है। ये है जिला कार्यक्रम अधिकारी महिला एवं बाल विकास विभाग समस्त मध्य प्रदेश। मतलब मध्य प्रदेश में जितने भी जिला कार्यक्रम अधिकारी हैं वो सबको ये लेटर पहुंचा है। तो देख लेते हैं, विषय है संचालनालय महिला एवं बाल विकास सेवा मध्य प्रदेश अंतर्गत बासठ वर्ष की आयु पूर्ण कर सेवानिवृत्ति पर आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं, आंगनवाड़ी सहायिकाओं एवं उप आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को एक मुश्त निर्धारित देय राशि। देखिए, बासठ वर्ष की आयु जब पूर्ण हो जाएगी उसके बाद आप लोगों को एक मुश्त रकम मिलेगी। किस किस को मिलेगी? आंगनवाड़ी कार्यकर्ता को मिलेगी, आंगनवाड़ी सहायिका को मिलेगी और उप आंगनवाड़ी कार्यकर्ता मतलब जो मिनी आंगनवाड़ी केंद्र की कार्यकर्ता हैं उन्हें। संदर्भ क्या है? मध्य प्रदेश शासन महिला एवं बाल विकास विभाग मंत्रालय वल्लभ भवन भोपाल के पत्र क्रमांक इतने सोलह सौ पैंसठ बटा तीन ग्यारह दो हज़ार तेईस भोपाल दिनांक अट्ठाईस छः दो हज़ार तेईस को जो पत्र जारी किया गया था, ये जारी किया गया था मध्य प्रदेश शासन द्वारा। उस पत्र के संदर्भ को लेकर ये आदेश जारी किया गया है। तो चलिए देख लेते हैं। इसमें लिखा है, विषय है कृपया मध्य प्रदेश शासन महिला एवं बाल विकास विभाग मंत्रालय वल्लभ भवन के संदर्भित पत्र का अवलोकन करने का कष्ट करें कह रहा है। अब इसमें आगे है, उपरोक्त पत्र के माध्यम से राज्य शासन द्वारा बासठ वर्ष की आयु पूर्ण कर सेवानिवृत्त होने वाली आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को एक मुश्त राशि कितनी मिलेगी? एक लाख पच्चीस हजार। जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ताएं सेवानिवृत्त होंगी उन्हें मिलेगी राशि एक लाख पच्चीस हजार। आंगनवाड़ी सहायिका जो सेवानिवृत्त होगी उन्हें मिलेगी एक लाख की राशि। और जो उप आंगनवाड़ी कार्यकर्ताएं, जो मिनी आंगनवाड़ी केंद्र की हमारी कार्यकर्ताएं हैं, उन्हें राशि मिलेगी, कितनी मिलेगी उन्हें? उन्हें भी मिलेगी एक लाख रुपए राशि सेवानिवृत्ति पर। तो ये आप लोगों के लिए बहुत बड़ा फैसला आया है क्योंकि अभी तक आपको सेवानिवृत्ति पर किसी प्रकार की कोई राशि नहीं मिलती थी। जो सक्षम है वो तो अपना काम चला लेते थे, लेकिन जो आर्थिक रूप से हमारी परेशान आंगनवाड़ी कार्यकर्ता हैं, सहायिकाएँ हैं, उप आंगनवाड़ी कार्यकर्ताएं हैं, उन्हें काफ़ी परेशानी का सामना करना पड़ रहा था। तो अब आपको एक मुफ्त राशि मिल रही है जो कि बहुत ही खुशी की बात है। तो ये पत्र जारी किया है हमारे आयुक्त महोदय ने, महिला एवं बाल विकास विभाग मध्य प्रदेश के, उन्होंने पत्र को जारी किया है। और देखिए, सेवानिवृत्ति पर जारी होगी तो कब मिलेगी आप लोगों को? एक मुश्त राशि का भुगतान एक जुलाई 2023 से होगा। एक जुलाई एक जुलाई 2023 के बाद जो सेवानिवृत्त होंगे उन्हें इसका भुगतान किया जाएगा। इस चीज़ को आप ध्यान रखें। अब इसके बाद चलते हैं और देखते हैं कि और क्या बात है इसमें। तो देखिए यहाँ पर आयुक्त महोदय ने ये पत्र जारी किया है। इसके बाद यहाँ पर नीचे देख लेते हैं कि प्रतिलिपि किस किस को ये लेटर की गई है, पत्र किस किस को प्रतिलिपि गई है। ये यहाँ पर दो बार साइन होते हैं, ध्यान से देख लीजिए। इसके बाद यहाँ पर प्रतिलिपि है प्रमुख सचिव मध्य प्रदेश शासन महिला एवं बाल विकास विभाग, महालेखाकार लेखा एवं हकदारी ग्वालियर, आयुक्त कोष एवं लेखा पर्यावरण भवन भोपाल, पर्यावास भवन भोपाल, कलेक्टर जिला समस्त, मतलब सारे जिलों के कलेक्टर को भी ये लेटर गया है। संयुक्त संचालक जो हमारे संभाग स्तर पर होते हैं उन्हें भी यह पत्र गया है। कोषालय अधिकारी जिला समस्त कोषालय मध्य प्रदेश शासन उन्हें भी यह पत्र जारी हुआ है। और समस्त जितने भी मध्य प्रदेश शासन में परियोजना अधिकारी हैं उन सबको भी ये पत्र जारी किया गया है ताकि जल्द से जल्द ये हमारी कार्यकर्ता बहनें जो 1 जुलाई 2023 के उपरांत रिटायर हो रही हैं, 1 जुलाई 2023 के बाद जो रिटायर हो रही हैं, उन सबको ये राशि मिलेगी जो जो उनका प्रावधान है। चलिए तो देख लेते हैं कि संदर्भित पत्र क्या है। तो देखिए मध्य प्रदेश शासन महिला एवं बाल विकास विभाग मंत्रालय वल्लभ भवन भोपाल का ये पत्र है। ये जारी किया गया था 28 छः 2023 को, 28 जून 2023 को ये जारी किया गया है। इस पत्र का क्रमांक है और उसके बाद इसमें लिखा है राज्य शासन द्वारा आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं, सहायिकाओं एवं मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के लिए पत्र है। तो देख लेते हैं, देखिए ये यहाँ पर जो लेटर दिया था, इस लेटर में नीचे में जो संदर्भ लिखा है वही इस लेटर का संदर्भ है। यही लेटर के संदर्भ को लेकर इन्होंने ये पत्र जारी किया है। तो इस संदर्भित लेटर को देखना बहुत जरूरी है कि इसमें क्या-क्या दिया है। इसमें है आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं, सहायिकाओं, मिनी कार्यकर्ताओं की सेवा शर्तों में संशोधन करते हुए निम्नानुसार निर्णय लिए जाते हैं। कौन से निर्णय हैं? फर्स्ट है आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के अतिरिक्त मानदेय में राज्य मद से राशि रुपए तीन हजार प्रति माह। मतलब जो हमारी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता है उनका प्रतिमाह वेतन में कितनी वृद्धि की जा रही है? तीन हजार रुपए प्रति माह की। आंगनवाड़ी सहायिका एवं मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के अतिरिक्त मानदेय में राज्य मद से राशि रुपए साढ़े सात सौ रुपए की प्रतिमाह वृद्धि की जा रही है, जो कब से स्वीकृत है? एक जुलाई 2023 से प्रदान की जाएगी। और ये मानदेय वृद्धि माह जुलाई 2023 के मानदेय जो माह अगस्त 23 में देय होगा से लागू होगी। मतलब आपके जुलाई के मानदेय में आपको ये बढ़ी हुई राशि मिलेगी, लेकिन कब मिलेगी? अगस्त में जो जुलाई का मानदेय मिलेगा उसमें आपको मिलेगी। तो बहुत ही अच्छी बात है ये। दूसरा बिंदु है आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के मानदेय में राशि रुपए एक हजार वार्षिक वृद्धि तथा आंगनवाड़ी सहायिकाएं मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के मानदेय में राशि रुपए पाँच सौ रुपये वार्षिक वृद्धि राज्य मद से आगामी वर्ष से प्रदान की जाएगी। मतलब आगामी वर्ष जो हमारा आने वाला है उसमें प्रतिवर्ष कह रहे हैं ये कि एक हज़ार रुपये आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के मानदेय में वृद्धि होगी और पाँच सौ रुपये होगी आंगनबाड़ी सहायिका और मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता के मानदेय में। तो ये भी बहुत अच्छी बात यहाँ पर हो गई है। इससे आपको प्रतिवर्ष मानदेय बढ़ता रहेगा तो आपको भी संतुष्टि रहेगी कि आपके मानदेय में काम के हिसाब से बढ़ोतरी हो रही है। उसके बाद है तीसरा बिंदु, बासठ वर्ष की आयु पूर्ण कर सेवानिवृत्त पर आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं को एक मुफ्त राशि रुपए एक लाख पच्चीस हजार, आंगनबाड़ी सहायिका और मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को एक लाख रुपए भुगतान की स्वीकृति प्रदान की जाती है। एक मुफ्त राशि का भुगतान एक जुलाई 2023 के उपरांत सेवानिवृत्ति पर देय होगा। देखिए, अभी जो हमने ऊपर पत्र पढ़ा था वो इसी के संबंध में था कि एक लाख रुपए आंगनबाड़ी सहायिका और मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को मिलेंगे और एक लाख पच्चीस हजार मिलेंगे आंगनबाड़ी कार्यकर्ता को। तो देखिए कब से देय होंगे ये, एक जुलाई 2023 के बाद जो सेवानिवृत्त होंगी हमारी आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, सहायिका और मिनी कार्यकर्ता, उन सबको ये मिलेगा। तो आप समझ सकते हैं कि आपके विषय में बहुत ही अच्छे निर्णय आए हैं। ये देखिए पत्र है, उप सचिव महोदय के ने जारी किया है ये महिला बाल विकास के विभाग के, और प्रतिलिपि गई है अपर मुख्य सचिव विभाग वित्त विभाग मध्य प्रदेश शासन को, प्रमुख सचिव माननीय मुख्यमंत्री जी को, उप सचिव मुख्य सचिव कार्यालय को और आयुक्त महिला एवं बाल विकास भोपाल को। तो ये पत्र जारी किया गया है। चलिए देख लेते हैं अगले पत्र को। अगला पत्र है जो है हमारा वो है, ये भी संचालनालय महिला एवं बाल विकास सेवा मध्य प्रदेश ने जारी किया है और 14 जुलाई 2023 को ये पत्र भी जारी किया गया है। इस पत्र को भी ध्यान से हम देखेंगे कि क्या क्या है इस पत्र में। जो मैंने आपको अभी संदर्भित पत्र बताया उसी संदर्भित पत्र के अनुसार ये सारे पत्र जारी किए गए हैं, लेकिन जब तक पत्र जारी नहीं किए जाते तब तक आपके मानदेय में बढ़ोतरी नहीं हो सकती थी। तो अब आदेश आ चुके हैं और आपके मानदेय में आपके सेवानिवृत्ति के बाद और वार्षिक वृद्धि जो भी दी गई है वो सभी लाभ आपको मिलने लगेंगे। तो चलिए देख लेते हैं कि क्या है और क्या है इस लेटरों में। चलिए देखते हैं। तो ये देखिए, ये है हमारा लेटर 14 जुलाई 2023 को जारी किया गया है, समस्त जिला कार्यक्रम अधिकारी को जारी किया गया है। यहाँ पर पढ़ लेते हैं कि विषय क्या है। संचालनालय महिला एवं बाल विकास सेवा मध्य प्रदेश अंतर्गत निरंतर संचालित योजना आंगनबाड़ी कार्यकर्ता, सहायिका एवं उप आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं के अतिरिक्त मानदेय में वार्षिक वृद्धि। तो वार्षिक वृद्धि में क्या-क्या लाभ होंगे ये यहाँ पर दिया हुआ है। ये पत्र जारी किया गया, जो संदर्भित पत्र मैंने आपको बताया उसी के बिहाफ में ये जारी किया गया है। तो चलिए देख लेते हैं। संदर्भ में देखिए उसी पत्र का क्रमांक है और दिनांक है। फिर यहाँ पर विषय को हम पढ़ लेते हैं। कृपया मध्य प्रदेश शासन महिला एवं बाल विकास विभाग मंत्रालय वल्लभ भवन भोपाल के संदर्भित पत्र का अवलोकन करने का कष्ट करें। तो संदर्भित पत्र का अवलोकन हमने अभी कर लिया है।
इसके बाद है उपरोक्त पत्र के माध्यम से राज्य शासन द्वारा आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं, आंगनवाड़ी सहायिकाओं एवं उप आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के मानदेय में राशि रुपए एक हजार वार्षिक वृद्धि तथा आंगनवाड़ी सहायिका एवं मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के मानदेय में राशि रुपए पाँच सौ वार्षिक वृद्धि राज्य मद अतिरिक्त मानदेय से आगामी वर्ष से प्रदान की जाएगी। देखिए, अभी संदर्भित पत्र में हमने यही पढ़ा था कि जो आंगनवाड़ी कार्यकर्ता है उसको प्रतिवर्ष एक हज़ार रुपये की वार्षिक वृद्धि होगी उसके मानदेय में, और जो हमारी सहायिका है और जो मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता है उनको भी पाँच सौ रुपये की वार्षिक वृद्धि प्रतिवर्ष दी जाएगी। तो ये बहुत अच्छी बात है। यह वार्षिक वृद्धि आगामी वर्ष जुलाई पेड इन अगस्त से दे होगी, मतलब आगामी यह वार्षिक वृद्धि आगामी वर्ष जुलाई, मतलब जो आने वाला हमारा साल है उसमें जुलाई में ये वृद्धि, मतलब मानदेय में एक हज़ार रुपये कार्यकर्ता के और सहायिका और मिनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ता के पाँच सौ रुपये जुलाई के मानदेय में जुड़ेंगे। जो मानदेय आपको अगस्त में मिलेगा जुलाई का, उसमें आपको प्रतिवर्ष ये वृद्धि होके मिलेंगे। तो ये देख लिया आपने। अब इस लेटर को जारी किसने किया है? ये आयुक्त महोदय ने जारी किया है, महिला एवं बाल विकास विभाग मध्य प्रदेश से, और यहाँ पर प्रतिलिपि है प्रमुख सचिव प्रतिलिपि दी गई है, सभी लोगों को देख सकते हैं आप लोग। इसके बाद चलते हैं अगले पत्र को हम देखते हैं जो कि मध्य प्रदेश शासन द्वारा ही संचालनालय महिला एवं बाल विकास के द्वारा जारी किया गया है। तो सबसे पहले देख लेते हैं कि किसको जारी किया गया है। ये भी जिला कार्यक्रम अधिकारी को जारी किया गया है। संचालनालय महिला एवं बाल विकास सेवा मध्य प्रदेश अंतर्गत संचालित योजना आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, सहायिका एवं उप आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के अतिरिक्त मानदेय में वृद्धि। देखिए, अतिरिक्त मानदेय में वृद्धि कौन कर सकता है? राज्य शासन। ये भी लेटर जो है 14 जुलाई 2023 को ही जारी किया गया है। तो चलिए देख लेते हैं। उपरोक्त पत्र के माध्यम से राज्य शासन द्वारा आंगनवाड़ी कार्यकर्ता, सहायिका एवं उप आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के मानदेय में दिनांक 1 जुलाई 2023 जुलाई 23 के पेड इन अगस्त 2023, मतलब जुलाई से वृद्धि की गई है और वो मिलेगा अगस्त में, जुलाई का मानदेय अगस्त में हमें प्राप्त होगा, के अतिरिक्त मानदेय में निम्नानुसार वृद्धि की गई है। आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के अतिरिक्त मानदेय में राशि रुपए तीन हजार प्रतिमाह की वृद्धि की जाकर कुल राशि रुपए आठ हजार पाँच सौ प्रतिमाह निर्धारित की जाती है। इस प्रकार अतिरिक्त मानदेय राशि रुपए आठ हजार पाँच सौ प्रतिमाह अंतर्गत कुल राशि तेरह हजार रुपये उन्हें मिलेगी प्रतिमाह मानदेय में। तो देखिए, साढ़े चार हजार रुपये कौन दे रहा है अभी? केंद्र सरकार दे रहा है, और साढ़े आठ हजार रुपये अब राज्य सरकार के हो गए हैं। तो इस प्रकार आपको तेरह हजार रुपये आपके मानदेय में आपको प्राप्त होंगे। आंगनवाड़ी सहायिका के अतिरिक्त मानदेय में राशि साढ़े सात सौ प्रतिमाह की वृद्धि की जाकर कुल राशि साढ़े तीन हजार प्रतिमाह निर्धारित की जाती है।
इस प्रकार वर्तमान में केंद्र सरकार द्वारा निर्धारित मानदेय की राशि बाईस सौ पचास रुपये प्रतिमाह एवं अतिरिक्त मानदेय की राशि रुपये साढ़े तीन हजार रुपये प्रतिमाह, कुल राशि रुपये पाँच हजार सात सौ पचास प्रतिमाह मानदेय के रूप में देय होंगे। तो देखिए, बाईस सौ पचास रुपये आपको केंद्र सरकार की तरफ से मिल रहे हैं और राज्य सरकार अब आपको साढ़े तीन हज़ार रुपये देगी। तो इस हिसाब से पाँच हज़ार सात सौ पचास रुपये सहायिका को मानदेय प्रतिमाह प्राप्त होगा। उप आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं के अतिरिक्त मानदेय में राशि रुपये साढ़े सात सौ प्रति माह की वृद्धि की जाकर कुल राशि रुपये तीन हजार प्रति माह निर्धारित की जाती है। इस प्रकार अतिरिक्त मानदेय राशि रुपये तीन हजार प्रति माह अर्थात कुल राशि छः हजार पाँच सौ प्रति माह मानदेय के रूप में मिलेगी। मतलब साढ़े तीन हजार रुपये यहाँ केंद्र सरकार दे रही है और राज्य सरकार तीन हजार रुपये देगी है मिनी आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं को। तो इस तरह से उनके साढ़े छः हजार रुपये प्रति माह के रूप में उन्हें राशि प्राप्त होगी। तो आप लोग देख सकते हैं कि किस तरह से आपके मानदेय में वृद्धि हुई है, मानदेय कितना है आपका, अतिरिक्त मानदेय कितना है और दोनों मिलाकर कुल मानदेय आपको अब कितना प्राप्त होगा। तो इस हिसाब से देखा जाए तो आपको एक अच्छी खासी रकम अब मिलने वाली है। अब आप लोगों को विस्तार पूर्वक समझ में आ गया होगा कि अब आपके मानदेय में कितनी बढ़ोतरी हुई है, कितना रिटायरमेंट के बाद आपको राशि मिलने वाली है सेवानिवृत्ति के पश्चात और क्या-क्या आपको फ़ायदे होने वाले हैं। अगर आपको मेरे वीडियोस पसंद आ रहे हैं तो मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें और ज़्यादा से ज़्यादा अपनी आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं में शेयर करें ताकि उन्हें फ़ायदा हो सके। धन्यवाद।